Hello friends, welcome to my YouTube channel जिसका नाम है Informatics Practices। इस video में मैं आपको Wireless Transmission media के बारे में बताऊंगा। इसके पहले वीडियो में मैंने आपको वायर्ड या गाइडेड media के बारे में बताया, आप चाहे तो उसे देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, थिंक जहां फिजिकल मीडियम नहीं होता है जैसे वायर, तो वहाँ ट्रांसमिशन कैसे होता है?
Wireless data transmission में डिफरेंट टाइप ऑफ वेव्स का यूज एज ए मीडियम किया जाता है। ट्रांसमीटर से डेटा को ट्रांसमिट करते वक्त वेव्स के साथ में डेटा सिग्नल को मॉड्यूलेशन कर दिया जाता है और रिसीविंग पॉइंट को डेटा से वेव सिग्नल को डिमॉड्यूलेशन करके अलग कर लिया जाता है।
और ये सभी वेव अलग अलग फ्रिक्वेंसी बैंड को यूज करके डेटा को ट्रांसमिट करती है। तो सबसे पहले types of wireless transmission media देख लेते हैं। सबसे पहले है Radiowave, दूसरी है Microwave और तीसरा है Infrared. इन तीनों वेव्स पे ही पूरा Wireless Transmission media बेस्ड है। तो एक एक करके तीनों को देख लेते हैं। तो पहले है Radiowave. तो Radiowave क्या होता है? Radiowave radio transmitter से जनरेट होता है और रेडियो रिसीवर से रिसीव्ड होता है। जैसे हमारा एफ एम रेडियो जो हम सुनते हैं वो रिसीवर है। जो रेडियो टावर से जो रेडियो फ्रिक्वेंसी ट्रांसमिट हो रही है वो रेडियो रिसीव करता है। नेक्स्ट है radio waves are omni directional, means जो टावर से वेव्स निकल रही है वो किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकती है या किसी भी डायरेक्शन में जा सकती है, इसे बोलते हैं ओमनी डायरेक्शन। Radiowave की फ्रिक्वेंसी थ्री किलो हर्ट्ज से थ्री हंड्रेड गीगा हर्ट्ज तक होती है। अब यूजेस क्या है Radiowave के देख लेते हैं। एफ एम रेडियो में, टी वी में, सैटेलाइट कम्युनिकेशन में इनका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं Microwave. तो जो Microwave होती है वो रेडियो वेव्स का ही एक पार्ट होती है। मीन्स जो उसकी फ्रिक्वेंसी बैंड है वो उसी Radiowave की फ्रिक्वेंसी बैंड के अंदर ही होती है। जैसे Microwave की फ्रिक्वेंसी होती है three hundred megahertz to three hundred gigahertz, तो ये Radiowave फ्रिक्वेंसी के अंदर ही आता है।
Microwave are unidirectional या line of sight, it uses line of sight means वो एक ही लाइन में पॉइंट करते हुए मूव करती है। ये किसी दूसरी डायरेक्शन में या अलग अलग डायरेक्शन में मूव नहीं करती है, सिर्फ सीधी डायरेक्शन में ही मूव करती है, इसलिए इसे लाइन ऑफ साइट कहते हैं। और जो यूजेस हैं Microwave के वो हैं सैटेलाइट, रडार और other short distance communication devices में इसका यूज होता है। नेक्स्ट है Infrared. Infrared कम्युनिकेशन जो होता है बहुत ही शॉर्ट रेंज के लिए होता है, क्योंकि इनकी फ्रिक्वेंसी जो होती है बहुत ही हाई होती है, तीन सौ गीगाहर्ट्ज़ से लेकर चार सौ टेरा हर्ट्ज़ तक होती है। इसलिए जो इनके एप्लीकेशन है वो भी शॉर्ट डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए होते हैं, जैसे अपना टीवी रिमोट हो गया, वायरलेस स्पीकर हो गए या अदर हैंडहेल्ड डिवाइसेस हो गए।
ठीक है दोस्तों, तो ये था Wireless Transmission media का part one.
Thank you for watching friend.